नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में 60-40 वाली नियोजन नीति पर स्पीकर का बयान। Jharkhand में हेमंत सोरेन सरकार द्वारा लाई गई नई नियोजन नीति और इसमें 60-40 के प्रावधान के खिलाफ जारी विरोध प्रदर्शन पर Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने बड़ा बयान दिया है। अपने विधानसभा क्षेत्र में आयोजित एक जनसभा को संबोधित करते हुए बीजेपी पर परोक्ष हमला बोलते हुए स्पीकर ने कहा है कि छात्रों को नई नियोजन नीति पर भ्रमित किया जा रहा है। छात्र नारा लगा रहे हैं कि 60-40 नहीं चलता हो। छात्रों पर यह कहकर तंज किया जा रहा है कि क्या तुम्हें नौकरी मिली। स्पीकर ने कहा है कि मैंने बहुत सारे बुद्धिजीवियों, नेताओं और कॉलेज के प्रधानाध्यापकों से बातचीत की, लेकिन उनको भी नीति में वर्णित 60-40 की स्पष्टता जानकारी नहीं है। पूछने पर कहते हैं कि इसका मतलब हुआ कि 60 स्थानीय और 40 बाहरी, जबकि ऐसा नहीं है। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने कहा है कि नई नियोजन नीति में सरकार नौकरियों के वर्णित 60 से तात्पर्य आरक्षण कोटि से है। इसमें 28 फीसदी अनुसूचित जाति, जनजाति और 27 फीसदी ओबीसी, 12 फीसदी एससी और 10 फीसदी स्वर्ण गरीब को मिला हुआ आरक्षण है। बाकी 40 फीसदी ओपन फॉर ऑल है। उन्होंने कहा है कि क्या बाकी का गैर आरक्षित 40 फीसदी है, उसमें झारखंडी छात्र नहीं आएंगे। स्पीकर ने कहा है कि यदि Jharkhand सरकार थोड़ी पैनी निगाह रखे तो उन 40 फीसदी में भी सारे झारखंडी छात्र ही आएंगे। टीपीसी के सब जोनल कमांडर दीपक रजवार ने किया सरेंडर। टीपीसी नक्सली संगठन के सब जोनल कमांडर दीपक रजवार ने सोमवार को पलामू पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। नक्सली दीपक रजवार कई बड़ी घटनाओं को अंजाम दे चुका है। उस पर मेदिनीनगर शहर थाना, छतरपुर थाना, विश्रामपुर थाना, बरडीहा थाना में कई मामले दर्ज हैं। सरकार के आत्मसमर्पण नीति के तहत आईपीएस ऋषभ गर्ग और डीएसपी सुरजीत कुमार के सामने नक्सली दीपक रजवार ने सरेंडर किया है। बता दें, प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीपीसी के सब जोनल कमांडर दीपक रजवार ने पलामू पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण किया है। जैक बोर्ड कंपार्टमेंटल एग्जाम के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक की ओर से इस साल मैट्रिक और इंटर परीक्षा में असफल विद्यार्थियों के लिए कंपार्टमेंटल एग्जाम फॉर्म भरने का डेट जारी कर दिया गया है। मैट्रिक में असफल हुए स्टूडेंट 26 जून यानी आज से कंपार्टमेंटल एग्जाम के लिए फॉर्म भर सकते हैं। वहीं इंटर में पास नहीं कर पाने वाले विद्यार्थी 27 जून से फॉर्म भर सकेंगे। बिना किसी विलंब शुल्क के साथ मैट्रिक और इंटर दोनों के कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए 5 जुलाई तक फॉर्म भरे जा सकते हैं। वहीं विलंब शुल्क के साथ मैट्रिक और इंटर दोनों के कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए 6 जुलाई से 8 जुलाई तक फॉर्म भरे जा सकेंगे।
Jharkhand के गढ़वा और पलामू सहित छह जिलों में वज्रपात की चेतावनी। Jharkhand के पलामू, गढ़वा, पाकुड़, धनबाद, गोड्डा और जामताड़ा जिले में वज्रपात होने की संभावना है। मौसम विभाग ने इसे लेकर चेतावनी देते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। लोगों को घरों में रहने की सलाह दी गई है। किसी को भी खेतों में जाने से मना किया गया। बता दें, मौसम विभाग ने Jharkhand के पलामू, गढ़वा, पाकुड़, धनबाद, गोड्डा, जामताड़ा जिले में वज्रपात का येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में गर्जन, तेज हवा के साथ वज्रपात होने की संभावना है। मौसम विभाग ने इन जिले के लोगों से सावधानी बरतने का अनुरोध किया है। मौसम केंद्र Ranchi ने अगले कुछ घंटों के अंदर चेतावनी देते हुए पलामू, गढ़वा, पाकुड़, धनबाद, गोड्डा, जामताड़ा जिले में गर्जन के साथ साथ 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चलने और वज्रपात होने का येलो अलर्ट जारी किया है। स्पीकर रविंद्रनाथ का बड़ा आरोप, बीजेपी के इशारे पर काम कर रहा राजभवन। Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने राजभवन पर बीजेपी के इशारे पर काम करने का आरोप लगाया है। बतौर Jharkhand मुक्ति मोर्चा नेता रविंद्रनाथ महतो ने कार्यकर्ता सम्मेलन में जहां खुलकर भड़ास निकाली, वहीं ट्वीट कर सार्वजनिक रूप से राजभवन पर आरोप भी लगाया है। हाल के दिनों में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन सुर्खियों में हैं। जिला भ्रमण के दौरान राज्यपाल का जनता से सीधा संवाद कहीं न कहीं सत्तारूढ़ दल के लिए आंख की किरकिरी बनने लगी है। कल तक सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा राज्यपाल की कार्यशैली से नाराज होकर सवाल उठा रहा था। अब विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने न केवल Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता सम्मेलन में सवाल खड़े किए, बल्कि ट्वीट के माध्यम से हमला बोला है। जमीन घोटाला मामले में सीओ अमित पहुंचे ईडी कार्यालय। ईडी की समन के बाद Ranchi शहर अंचल के अंचलाधिकारी अमित भगत ईडी दफ्तर पहुंच चुके हैं। इनमें ईडी के अधिकारियों से पूछताछ भी शुरू कर दी गई है। Jharkhand में हुए जमीन घोटाला मामले में पूछताछ की जा रही है। बता दें, जमीन घोटाला मामले में Ranchi ईडी ने शहर अंचल के सीओ अमित भगत से पूछताछ शुरू कर दी। जमीन घोटाला मामले की जांच कर रही केंद्रीय जांच एजेंसी प्रवर्तन निदेशालय ने सीओ अमित भगत को पूछताछ के लिए समन जारी कर आज दफ्तर बुलाया था, जिसके बाद सीओ ईडी कार्यालय पहुंचे हैं। सीओ अमित भगत झोले में जमीन से जुड़े दस्तावेज लेकर ईडी दफ्तर पहुंचे हैं। वंदे भारत एक्सप्रेस का चौथा ट्रायल सफल। पटना Ranchi वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का आज चौथा ट्रायल रन हुआ। ट्रेन रेलवे अधिकारियों और पत्रकारों को लेकर पटना से Ranchi पहुंची। बता दें, बिहार और Jharkhand की राजधानी को जोड़ने के लिए शुरू की जा रही semi high speed Vande Bharat train का चौथा ट्रायल सफल रहा। आज सुबह चार पचपन पटना से इस ट्रेन का अंतिम ट्रायल किया गया। यह ट्रेन निर्धारित समय से पाँच मिनट पहले यानी सिर्फ छः घंटे में Ranchi पहुंच गई। अंतिम ट्रायल में रेलवे के अधिकारी और मीडिया के लोग शामिल हुए थे। बता दें कि ट्रेन से सफ़र किया गया, जिसमें ट्रेन में सफ़र करने के दौरान कई तरह की सुविधा यात्रियों को मिलेगी। ट्रेन में सबसे आकर्षण वाली बात यह है कि अगर ट्रेन में कोई सफ़र कर रहा हो और उसे कुछ पढ़ने का मन करे तो जिस तरह फ्लाइट में सिंगल चेयर पर लाइट बटन होता है, उसी तरह सुविधा इस ट्रेन में भी है।
जगन्नाथपुर मेले में दुकानदारों के चेहरे का रौनक गायब। जगन्नाथपुर मेले में सुई से लेकर तलवार तक की बिक्री होती है। लोगों की भीड़ को देखते हुए सिर्फ राजधानी Ranchi के ही नहीं बल्कि विभिन्न जिलों और आसपास के राज्यों से भी लोग अपनी दुकान सजाने जगन्नाथपुर मेले में पहुंचते हैं। दस दिनों के मेले में दुकानदार हजारों रुपए कमाकर अपने परिवार और बच्चों का भरण पोषण के लिए धन संरक्षित कर पाते हैं। इस वर्ष के जगन्नाथपुर मेले में दुकानदारों के चेहरे पर खुशी नहीं दिख रही। इस बार दुकानदारों को कमाई से ज़्यादा नुकसान का भाड़ा जमा करना पड़ रहा है। बता दें, जगन्नाथपुर मेले में दुकान लगाने वाले दुकानदारों ने बताया है कि इस बार दुकान लगाने का लाभ दुकानदारों को नहीं मिल रहा, बल्कि ठेकेदारों के द्वारा अत्यधिक भाड़ा वसूला जा रहा है, जिस वजह से दुकानदार को लाभ नहीं हो पा रहा है। Jharkhand में धूमधाम से मनाई गई आषाढ़ी पूजा। Jharkhand में रविवार को धूमधाम से वार्षिक आषाढ़ी पूजा मनाई गई। बता दें कि आषाढ़ी पूजा में बूढ़ा महादेव की पूजा की जाती है। कई तालाबों और नदियों के जल से भोलेनाथ का अभिषेक किया जाता है। Ranchi में महिलाओं ने तीन नदियों के जल से देवी मड़ई, करम टोली और बूढ़ा महादेव मड़ई हाथमा में जलाभिषेक किया। आषाढ़ी पूजा के लिए महिलाओं की भारी भीड़ जुटी थी। अलग अलग टोली से सभी महिलाएं पूजा के लिए एक जगह एकत्रित हुई थी। महिलाओं के साथ साथ किशोरियों ने भी आषाढ़ी पूजा की है। Ranchi के रिम्स में आज से शुरू होगा 20 बेड का ट्रामा विंग। राजधानी Ranchi के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में सोमवार से 20 बेड का ट्रामा विंग शुरू होने जा रहा है। ट्रामा बिल्डिंग के प्रथम तले पर दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल मरीजों को भर्ती कर इलाज किया जाएगा। इसके लिए डॉक्टरों की अलग टीम तैनात की गई है। इनमें न्यूरो सर्जरी, हड्डी और सामान्य सर्जरी के विशेषज्ञ डॉक्टर शामिल हैं। इलाज के लिए गोल्डन आवर का निर्धारण भी किया गया है। इसके तहत गंभीर मरीज के भर्ती होते ही तीनों विभाग के विशेषज्ञ डॉक्टर तत्काल इलाज शुरू करेंगे। आवश्यकता के हिसाब से मरीज की जांच भी कराई जाएगी। रिम्स अधीक्षक डॉक्टर हिरेंद्र बिरुआ ने बताया है कि इसके लिए डॉक्टर, नर्स और पारा मेडिकल स्टाफ की टीम का ड्यूटी रोस्टर 24 घंटे का तैयार कर लिया गया है। Jharkhand को टॉप थ्री विकसित राज्यों में लाना है लक्ष्य, राज्यपाल। अगले कुछ वर्षों में Jharkhand को देश के टॉप थ्री विकसित राज्यों में लाना ही मुख्य ध्येय है। विकास योजनाएं नीचे तक पहुंचे, हर व्यक्ति के विकास से ही विकसित राज्य व राष्ट्र का निर्माण होता है। यह बातें राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने धनबाद जिले के टुंडी प्रखंड के कमारडीह पंचायत भवन में आयोजित संवाददाता कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा है कि सरकार का फोकस शिक्षा पर है। आपका बैंक बैलेंस कितना भी हो, जमीन चाहे कितनी भी हो जाए, लेकिन अगर बच्चों को शिक्षित नहीं कर पाए तो सारी संपत्तियां बेकार हो जाती है। वाजपेयी सरकार ने सर्व शिक्षा अभियान शुरू किया था। नवोदय, कस्तूरबा, केंद्रीय विद्यालय जैसे अनेक सरकारी विद्यालय हैं जहां किसी भी निजी स्कूल से बेहतर शिक्षा दी जा रही है।
डायन कहकर महिला को पंद्रह लोगों ने पीटा। Jharkhand में डायन बिसाही के शक में एक और महिला की निर्मम हत्या कर दी गई है। मृतका की शिनाख्त गुमला के सिसई थाना क्षेत्र अंतर्गत नगर चड़री टोला गांव निवासी पचपन वर्षीय सालो देवी के रूप में की गई। घटना के बारे में कहा जा रहा है कि पहले तो कम से कम पंद्रह लोगों की भीड़ ने सालों की बेरहमी से पिटाई कर दी और फिर टांगी से काटकर उनकी जान ले ली गई। आरोपियों ने सालों के पति आद लोहरा, बहन सबिता और ननद लक्ष्मी पर भी तेज धारदार हथियार से हमला किया। तीनों की हालत नाजुक है। सूचना पाकर पहुंची पुलिस घटना की छानबीन में जुट गई है। आरोपी फरार हैं। कहा जा रहा है कि ग्रामीणों की भीड़ जमा हो गई तो आरोपी भाग निकले, अन्यथा तीनों घायलों को भी मार डालते। बता दें, घायलों को रेफरल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पुलिस ने मामले में दो महिलाओं सहित कुल नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। मृतका की बहन सविता की शिकायत पर पुलिस ने सिसई थाना में निरंजन उर्फ रंजन उरांव के खिलाफ भी मामला दर्ज किया है। धन्यवाद।